अभी शाम की वक्त है और गार्डन में आप देख सकते हैं लोग कुछ आए हैं exercise कर रहे हैं और सुबह-सुबह काफ़ी भीड़ होती है। लोग आते exercise करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, व्यायाम करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, टहलते हैं, वॉक करते हैं, एक जगह बैठते हैं, मन शांत होती है। और हम सभी को exercise करना बहुत ज़रूरी होती है, क्योंकि अगर exercise करते हैं सुबह, चाहे आप 10 मिनट, 5 मिनट, आधा घंटा जितना भी करते हैं, आपको बहुत ही अच्छी फील होती है। हम सभी को exercise करना बहुत ज़रूरी है। ये देख सकते हैं गार्डन हरी भरी से बहुत ही बढ़िया नज़ारा, बहुत ही अच्छा लग रही है और बहुत ही खुशबूदार हवा बह रही है। ये देख सकते हैं यहाँ पर ये कोई बैठे हुए हैं और गिटार की चारों तरफ डिज़ाइन किया हुआ है। बहुत ही बढ़िया फील होती है और लोग आते हैं यहाँ पर, टहलते हैं, काफ़ी खुशी फील करते हैं। और आप अगर ऐसी जगह आपके आसपास है तो आप जाइए और बैठिए, शांति फील होगी आपको, मन बिल्कुल शांत रहेगी, अंदर से खुश रहना आप सीख सकते हैं। अंदर से खुश हैं तो आप हर जगह खुश आपको मिलेगी। काफ़ी बड़ी गार्डन है, exercise करने की भी सुविधा काफ़ी है। ये देख सकते हैं झूला वगैरह, slipper, lot of the thing available in this garden. और बारिश अभी हुई है। काफ़ी बड़ी गार्डन है और लोग बैठे हुए हैं शांतिपूर्वक, आराम फील कर रहे हैं। अगर आपके घर के आसपास गार्डन नहीं है, you can meditation in your home. आप घर पर ही मेडिटेशन कर सकते हैं, व्यायाम कर सकते हैं, exercise कर सकते हैं। आप घर के आसपास ही टहल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपको गार्डन ही जाना है। बहुत ऐसे लोग हैं जिनके घर के आसपास गार्डन नहीं होती है तो वो घर पर ही exercise करते हैं। और ये देख सकते हैं कौवा, काव, बहुत ही बेहतरीन।
ये चारों तरफ हरी भरी से भरी हुई है। पेड़ पौधे फूल काफ़ी बढ़िया और हवा बिल्कुल बहुत ही खुशबूदार हवा चल रही है। बहुत ही अच्छा फील हो रही है। ये देख सकते हैं पौधे काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत खुशी फील होती है। ये देखिए, और कुछ लोग आए हुए हैं बैठ के अपना सोच रहे हैं, अच्छा फील कर रहे हैं। तरह तरह के लोग आते हैं। ठीक है, take care, thank you my dear friends.